का दिल्ली का वोफड़ा पत्र जारी होने जा रहा है आम आपनी पार्टी के राष्टियों सेयोजक्त त्रियदिन केजिरिवाल जी जिल्ली के उप मुखपंत्री मनिसी सोधिया जी हमारे राइस सभा सांसर्ट सज्जे सिंगी और रोग सभा के हमारे सभी उमिद्वाद आप के बीच में मौझूब हैं आम आपनी पार्टी के भुफड़ा पत्र जो हम आज के समख्ष रखने जा रहे हैं इस भुफड़ा पत्र को बनाने के लिए हमने पहले ही दिल्ली के उप मुखमत्री स्री मनिसी सोधिया जी के निद्वित्व मेनेश्ट पमेटी गोशित की थी जिसमें राक्टर मनोश कुमार सींग जी जो जिल्ली विश्वित्याले में प्रोफिसर हैं सीमा जोसी जी जो IITN है, लक्षमन यादोग है जो जाकर रूसेन पॉलेज्ज में पॉफिस्टटर रहें, डाक्टर सिपी कपूँ जी जो गिवेकानन पॉलेज में पॉफिस्टर है और मनोज गुपता जी जो दिल्ली विस्विद्याले के लिसार्ची स्कॉलर है और इसके साथ साथ दिल्ली के तमाम इस्पर्ट्स जो अलग-अलग छेत्र में काम करते हैं उन लोगों ने भी सहयोग किया आज पुर्व घोसित्तित्य के अनुसाब मेने फिश्टू आम आदमी पार्टी का लॉंच करने हम जा रहे हैं सबसे पहले मैं निवेदन करूँगा सभी अर्विन जी से और पूरी कीम से कि पहले मेने फिश्टू लॉंच करें उसके बाद अर्विन जी अपनी बात सबस्यानूब करते हैं ऊदिए जाकर दिए। आड़ी बांटोंटोंटोंटोंटोंटोंट। नुकुकृ झाल भी जाहर एंग, इंग डिर्ड़ुर्टा धिर्ड़ुंक। धिर्ड़ुंक। कि आप अधिए अधिन पर दो हजार उन्निस का यह चुनाव किसी एक पार्टी के किसी एक मैनिफेस्टो का चुनाव नहीं है आने वाले कौन सी पार्टी आने वाले पांच साल के अंदर क्या काम करेगी वो सारी बाते इस चुनाव में छोटी रह जाती है यह दो हजार उन्निस का चुनाव भारत के इतिहास में एक टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है दो हजार उन्निस का यह चुनाव भारत को बचाने का चुनाव है भारत चार हजार पांच हजार साल पुराना देश है भारत की एक बहुत ही रिच संस्कृती है भारत में धेरो धरम के लोग रहते हैं, धेरो जातियों के लोग रहते हैं भारत इन सभी विविधताओं में एक है हम हिंदू हो सकते हैं, हम मुसल्मान हो सकते हैं, हम सिख हो सकते हैं हम इस जाती के हो सकते हैं, हम उस जाती के हो सकते हैं सबसे पहले भारती हैं यही पिछले 4000 साल से भारत्य संस्कृति इसी बात की देयोतक है यही हमारी सबसे बड़ी शक्ति है भारत की सबसे बड़ी शक्ति है पिछले 3000- 4000 सालों के अंदर भारत पे तरह तरह के हमले हुए लेकिन वो सारे हमले भारत बरदाष्ट कर पाया क्योंकि भारत एक था भारत में सभी धरम के लोग एक थे भारत में सभी जातियों के लोग एक थे भारत में सभी क्षेत्र में रहने वाले लोग एक थे सभी संस्कृति के लोग एक थे सभी भाशाओं क भारत अगर धरम के नाम पे बढ़ गया, भारत अगर हिंदू और मुसल्मान में बढ़ गया, भारत अगर इस जाती और उस जाती के बीच में जात और नौन जात में बढ़ गया, मराथा और नौन मराथा में बढ़ गया, पटेल और नौन पटेल में बढ़ गया, तो भारत नहीं बचेगा इस 4000 साल पुरानी संस्कृति के ऊपर आज प्रहार हो रहा है और 2019 का ये चुनाव उस भारत को बचाने का चुनाव है ऐला अगर भारत बचेगा तो पार्टियां बचेंगी भारत बचेगा तो यह मैनिफेस्टो बचेंगे तो यह जितने मैनिफेस्टों यह सारे छोटे बढ़ जाते हैं हमें इस चुनाव को उस परिपेक्ष में देखने की जरूरत है आज हमारे देश की रूलिंग पार्टी ने कुछ दिन पहले भारतिय जनता पार्टी ने अपना मैनिफेस्टों जारी किया उसमें कई सारी बाते कहीं लेकिन उनके प्रेजिडेंट पहले ही कह चुके है कि चुनाव के दौरान तो यह सारे जुमले बोले जाते हैं अमिद्शा जी ने शाहिद 10 अप्रेल को एक स्टेट्मेंट दिया था जो आज भी उनके ट्विटर एकाउंट के उपर है उन्होंने कहा था मैं पढ़ूंगा वो क्यूंकि कभी कह दिया जाए कि केजरीवाल ने गलत कोट किया अमिद्शा जी ने कहा वी विल रिमूव एवरी सिंगल इन्फिल्ट्रेटर फ्रॉम दिस कंट्री एक्सेप्ट बुद्ध बुद्धाज हिंदू एंड सिख्स हम इस देश से सभी इन्फिल्ट्रेटर्स को भगा देंगे हिंदू, सिख्ष और बुद्ध छोड़के इसका मतलब भारते जंता पार्टी मुसल्मानों को, क्रिश्चन्स को, जैनियों को, पार्सियों को और अन्य सभी धर्मों को इन्फिल्ट्रेटर मांगती है इसका मतलब भार्द्य जंता पार्टी का प्लान है कि अगर वो अगले पांच साल में आए तो इन तीन धर्मों को छोड़के बाकि सभी धर्मों को इस देश से बगा दिया जाएगा कि यह हो सकता है कि यह संभव है आज सवा सो करोड़ की जन संख्या में लगब बीस से पच्चिस करोड़ लोग इन धर्मों से आते हैं तो अमिच्छा जी से मैं पूछना चाहता हूं का क्या प्लान है इन सब लोगों का कटल्याम कर दिया जाएगा इन सब लोगों को पैसिफ चिंटा पर्टी का बस咪 एक लाइन का मैनिफेस्टो है जो मैनिफएस्ट उयन लोगों ने अप सब कैम्रां उसके सामने this की या था उनका की एक मैनिफेस्टो geen कि 2019 का चुनाव भारती ज disruptive के इक लेंगे मेनिफेस्ट को हराने का चुनाव है इसको खत्म करने का चुनाव है बाद पाकिस्तान भी चाथा है बाद की यह चाहता है कि बाद की टुकड़े टुकड़े अंदर से भारत कम्जोर जाए हिंदू और मुसल्मान अपसुमे लड़ पाकिस्तान भी चाहता है आज भारती जंता पार्टी पाकिस्तान के एजंडे को पूरा कर रही है आज हमें भारत के एजंडे को तयार करना है भारत को एक रखना है आम आदमी पार्टी का सबसे पहला एजंडा इस चनाव में है किसी भी तरह से केंद्र के अंदर भारती जंत पार्टी को मोदी और अमित्शा जी के जोड़ी को केंदर केंदर सरकार बनाने से रोकना आज हमारा सबसे बड़ा मेनिफेस्ट हुए है जो कुछ करने की जुरूरत पड़ेगी हम उसके लिए वो सब करेंगे जो अमित्शा और मोदी जी के जोड़ी को केंदर में सरकार बना की गठवंदन की बने या किसी भी पार्टी की बने इन मोधी सरकार और इनके लावा उसका आम आदमी पार्टी समर्थन करेगी और समर्थन करते वक्त आम आदमी पार्टी उम्मीद करेगी कि दिल्ली की जो सतर साल पुरानी मांग या दिल्ली के लोगों की कि दिल्ली को पू नियाई की लड़ाई लड़ रहा हैं बराबरी की लड़ाई लड़ रहा हैं दिल्ली के लोगों को सेकंड क्लास सिटिजन का ट्रीटमेंट डिया जाता है हर्याना पंजाब कमिलाडू महराष्ट आसाम उधर गुजरात और इधर मनिलेंड मनिपुर्द नागा लेंड के लो को पूरा करने की सभी ताकते होती में तो फिर डिल्ली के लोगों के पास अधिकार टिली यूप जो अपनी सरकार चुंटे आं वह उस सरकार के पास कोई सबसे बड़ा मेनिफेस्ट यहीं है कि आम आदमी पार्टी दिल्ली को तूल राज्य दिलाकर रहेगी उसके ल चुनावों के अंदर ऐसा नजर आता है कि किसी की भी पूल बहुमत नहीं मिलने वाला तो मोधी अमिच्छा की जोड़ी को भाजपा को छोड़ के जिसकी भी सरकार बनेगी हम यह उम्मीद करेंगे यह सातों सीटे जो दिल्ली की हैं यह सातों सीटे केंदर में सरकार बनाने म दर्जा दिया जाएगा दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा मिलेगा तो हमारी दिल्ली की महिनाएं सुरक्षित होंगे आज दिल्ली को पूरी दुनिया के अंदर रेप कैपिटल के नाम से जाना जाता है छेचे महीने की बच्चियों के साथ बलातकार हो रहा है क्यों ह लोग पुलिस के पास जाते हैं पुलिस सुनवाई नहीं करते हैं पुलिस जनता के प्रती जवाब दे नहीं है क्यों पुलिस कहती है हम सीधे प्रधानमंत्री के अंडर में आते हैं प्रधानमंत्री जी के पास टाइम नहीं है पुलिस के देखने का अगर किसी के घर में आम दिल्ली पूर्ण राज्य बनेगी, हमारी महिलाएं सुरक्षित होंगी, दिल्ली पुलिस को जनता के प्रती जवाब देह किया जाएगा, और दिल्ली पुलिस के अंदर आज दो तिहाई पोस्ट वेकेंट पड़ी हैं, उन पोस्ट को भरा जाएगा, आज एक दिल्ली दिल्ली पुलिस के अंदर हैं, ये दो तिहाई पेकेंट सी भरेंगे, तो दिल्ली पुलिस के करमचारी भी जोश के साथ और इमांदारी के साथ कार्ब कर पाएंगे, दिल्ली पुलिस का मॉडरनाइजेशन किया जाएगा, दिल्ली पूर्ण राज्य बनेगी, आज हमारे बच्चों को कॉलेजों में एडमिशन नहीं मिलते हैं, एडमिशन क्यों नहीं मिलते हैं, क्योंकि दिल्ली के बाहर के लोग दिल्ली के कॉलेजों मांखे एडमिशन लेते हैं, हम इसके खिलाफ नहीं हैं, लेकिन दिल्ली के दिल्ली से बारवी पास करने वाले बच्चों क के लिए रिजर्वेशन होना चाहिए हमारे दिली के कॉलेजों में आज 95% नंबर लाने वाले भी हमारे दिली के बच्चों को कॉलेज में एड्मिशन नहीं मिलते हैं दिली पूर्ण राज्य बनेगी तो दिली के सारे कॉलेजों के अंदर 85% सीट्स हम लोग दिली से बारवी पास करने वाले बच्चों के लिए रिजर्व कर देंगे हम दिली के अंदर इतने कॉलेज आज हम दिली में कॉलेज खोलने के लिए इंसे जमी मांगते हैं जमी नहीं देते हैं आज हम कॉलेज खोलने के लिए हमें परमिशन लेनी पढ़ती है केंदर सरकार से चार साल पहल पर आने वाले बच्चे को भी दिल्ली के कॉलिज के अंदर एड्मिशन मिलेगा आज हमारे बच्चे बेरोजगार घूम रहे हैं क्यों बेरोजगार घूम रहे हैं क्योंकि दिल्ली के सरकार के अंदर जितनी वेकेंसी निकलती है इसमें भी दिल्ली के बाहर के बच्चे आके ले लेते हैं नौकरी ले लेते हैं दिल्ली के अंदर ऐसी विवस्था करेंगे कि 85% नौकरियां दिल्ली सरकार की दिल्ली के रहने वाले वोटर वैसे तो दिल्ली में सभी बाहर के लोग हैं बाहर के राज्यूस याएं लेकिन जिसने अब दिल्ली को अपना घर बनाया जिसन उनके बच्चों को उन लोगों को दिल्ली सरकार के अंदर उनके लिए 85% नौकरियां रिजर्व की जाएंगे। आज इतने सारे करमचारी ठेके पे काम कर रहे हैं, हम उनको पक्का करना चाते हैं। दिल्ली सरकार ने कितनी बार ओर्डर पास कर दिया, लेकिन केंदर सरकार की मंजूरी नहीं मिली, दिल्ली की कैबिनेट ने कितनी बार ओर्डर पास कर दिया, लेकिन केंदर सरकार की मंजूरी नहीं मिली, कि हम सारे ठेके के करमचारी उनको पक्का करना चाते हैं। किया था लेकिन आज दिल्ली पूर्ण राज्य नहीं है हम कानून पास करते हैं दिल्ली की जंता की चुनी हुई सरकार असेंबली में बैठ के दिल्ली के लोगों के हितों के लिए कानून पास करती है उस कानून की कोई वकत नहीं है दिल्ली पूर्ण राज्य बनेगी तो हम क इतनी खुबसूरत है उनकी रालधानिया दिल्ली हमारे देश की रालधानी है लेकिन चारों तरफ कूड़ा पूड़ा कूड़ा कूड़ा क्यों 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 कि M.C.D. दिल्ली सरकार के अंडर में नहीं आती M.C.D. अपने आप में एक सरकार बनी है जो किसी के प्रती जवाब दे नहीं है दिल्ली पून राज्य बनेगी दिल्ली को बाकी रालधानियों के तरह दिल्ली को भी सापसुत्रा किया जाएगा दिल्ली को भी हरा भरा किया जाएगा आज D.D.A. 70 साल पहले D.D.A. बनाई गई थी इसलिए बनाई गई थी कि एक गरीब आदमी को मिडल क्लास के आदमी के लिए घर बनाएगी D.D.A. ने क्या किया? D.D.A. ने केवल और केवल बिल्डरों को प्लोट काट काट के दिया D.D.A. भरष्टाचार का अड़ा बन चुकी है आज एक घर खरीदना मिडल क्लास के आदमी के लिए भी नमुम्किन हो गया है दिल्ली पून राज्य बनेगी दस साल के अंदर दिल्ली के अंदर दिल्ली के रहने वाले हर व्यक्ति को सस्ती और आसान किष्टों में उनके लिए घर बना के दिया जाएगा तो दिल्ली पून राज्य बनेगी और भी बहुत सारे काम हो सकते हैं, हमें दिल्ली के सरकार को उनसे काम करने के लिए के अंदर सरकार से कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, दिल्ली पून राज्य बनेगी एंटी करॉप्शन ब्रांच वापस दिल्ली के और आज फिर से दिल्ली के अंदर भ्रष्टाचार व्यापता है वापस दिल्ली सरकार के अंदर में एंटी करॉप्शन ब्रांच और पुलिस आएगी तो दिल्ली से भ्रष्टाचार भी दूर करेंगे और भी बहुत सारे काम है जो दिल्ली के अंदर हो सकते हैं ज़र दिल्ल के सातों एंपी बनाए लेकिन कॉंग्रिस ने धोखा दिया भार के जंदा पार्टी ने पिछली बार बन वाकर रहेंगे अब मैं मनेजी तो कर दो कि वह दो करेंगे अब में अब मैं अब उसके पीछे का इस वेट है आमाधी पारिटी का और इस मैंटिकेस्टों में जो इसकी आत्मा है कि किस तरह से इसको दिल्ली पुश्ट ने सब्सक्राइब करने में अर्चने आती है और सब्सक्राइब चीज कि दिल्ली का इमांदा इंट एक्सपेर दिल्ली का आम आजमी इतना टैक्स केंद सरकार को देता है लेकिन केंद सरकार उसके बदले में अगरेकर सब्सक्राइब करने के लिए कम से कम पांच शे हजार करने के लिए हर साल सिर्फ और सिर्फ से जाड़े मिलने शूर जाएंगा मैं बाकी चीज़ों को रिपीट नहीं करना चाहता लेकिन कुछ ऐसे इसूज हैं मुझे लगता है एक बार और अंडरलाइन करके लेखनी की जरूत है सीलिंग ऐसा इशू है जो दिल्ली के वैपारी बहुत लंबे समय से जेल रहे हैं अगर आज दिल्ली पूर्णराच से होती तो चौबश घंटे के अंदर दिल्ली के मुख्यमंतरी दिल्ली की चुनी ही सरकार दिल्ली में स्टेडिंग रपादी पर क्यूंकि दिल्ली के वैप दिल्ली के बाइस हजार गेस्टीचर्स को पर्मनेंट कर दिया गया होता आज दिल्ली पूर्राच जेहोती तो दिल्ली के ऐस्पताला में डॉक्टर की कमी हैं अब बड़ी अजीब चीज है महला क्लिनिक दिल्ली की चुनी सरकार बनाएगी अस्पताल पे नए बैड पहुचेगा तो उसको देखने के लिए डॉक्टर कितने होंगे होंगे की नी होंगे वह क्यांदे सरकार प्रे करेंगी आज दिल्ली पूर्णास जेहोती तो दिल्ली के अस्पतालों में डॉक्टर की कमी पूरी हो गई होती और इतने लोग रॉप्त काम कर रहे हैं उनको पर्टिकल लेवर कर रुका लेकिन नीचे जारी है लोगपाल बन गया होता लोगपाल हमने पास करके पहले साल में के इन सरकार को बेज दिया था सिर्व इसके बेजना पड़ा क्योंकि दिल्ली पूर्णास जेह होता तो जर लोगपाल जिसके लिए ती लंबी लड़ाई लेड़ी गई वह पास हो गया वदार तक लाभू हो गया होता इसी तरह से पॉलिशन से लेके परिवें तक मीनिमुम वेजिस का आप तो सब को पता है कि हमारे दिल्ली के लिए लोगों के मीनिमुम वेजिस दिल्ली की चुनीवी सरकार ने बढ़ाये लेकिन पूरा जिमा ह लोगो ने के कारण गर्यक्सालत उसने डिले हो गया दिखी अचिंग व्यक्तकिया सेनिक को धनी के बहातूर सुपाहियों को लिए के लिए अगर वालों ओप invention पॉप्ते कि आधा रूठी है ने का लिए बड़य दीली को पूरज्य बनाना तो बड़ा लेंड रहिए पर देश की राज़ानी है कि भी दिली को कैसे पूरज्य बनाए जा सकता है तो इसलिए इस मैनिफेस्टों में हमने तो वहां किभए बांड को समझ सके इसके feel on the make this कि आतन elegance वाहां की राज़धानियों ने अपने शहरों को किस तरह से कूहरां का दर्जय का दर्जा दे रखा है यह हमने इस मैं आपके सामें दो तीन उधारन पड़के देदेता हूं कि दिल्ली में इस्थानिया पुलिस दिल्ली की चुनी हुआ शरकार के पास नहीं है लेकिन लंदन बर्लिन मॉसकोर मेक्सिको सिटी ओतावा वाशिंटन डी सी जैसे तमाम शहरों में वहां की चुनी हुआ सब्सक्र अधिकारियों की नियुक्ति और इस्थानंत्रंग यहां दिल्ली सरकार नहीं करती के लिए सरकार करती है लंदन बर्लिन मॉस्को मेक्सिको उटाबा वाशिंटन डीसी बड़े ऐसे शहर हैं जहां हमारे बड़े बड़े लोड़ जाके जिन से इस्पारेशन करते हैं कभी कहत लंदन बनाएंगे कभी कहते हैं मॉस्को वाशिंटन जैसा बनाएंगे उन लोगों के लिए मैं समझ के लिए कि रहता हूं कि अधिकारियों की नियुक्ति और इस्थान अंत्रम इन सारे शहरों में वहां की चुनियू सरकार के पास है जमीन और अर्बन डवलप्मेंट के की चुनियू सरकारों के पास है जिए सरकारों के हाथों में वहां के राज्यों के शहरों के तो यह जो शलावा की आदाता है तो दिल्ली परदेश की राजधान यह कैसे हो सकता है इसको छोड़के बाकी सारी की सारी दिल्ली को जो की कुल मिला के 3% आबादी रहती है यहां पे दिल्ली बाकी की 97% आबादी को उन राजी के दर्जे के नागरिक के तरह से रहने दिया रहा है वह अपनी सरकार से अपने काम घुरा सके उससे अकाउंटबिल कर सके उसको बाइब कर सके उसको भरोसा कर सके कि अवमारी सर्कार वेकर मैं करें और शाल होर स्ब्हेंट को हम जनता के बीच बीदे लिए चJami दो भी लेकर क mustはい寸 के जाएंगे ο इ emo्टbird करों सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस के भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ती हुई कि लड़ाई करते हुए शुरू हुई थी कॉंग्रेस के साथ गठवंदन के बारे में एक समय में हम सपने में भी नहीं सोच सकते थे लेकिन आज देश के सामने जो कठिन हालात हैं आज अगर मोदी और अमिद्शाजी की जोड़ी को